Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है, <coughs> फर्स्ट इसमें सोशोलॉजी के क्वेश्चन जो हमने इंपोर्टेंट दिए हैं उनके आंसर की बात करेंगे और मोस्ट important question है, ध्यान से देखना। देखो ये क्वेश्चन हमने जितने भी क्वेश्चन कराए हैं जो 2022 के लिए important question दिए हैं, 2023 के लिए भी दिए हैं, 2024 के लिए भी देंगे, <clears throat> वो सभी छात्र इस क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से याद कर पाएंगे। देखो ये क्वेश्चन बोला गया है, समाज अमूर्त है, व्याख्या कीजिए। समाज अमूर्त क्या है? तो दो प्रकार का क्वेश्चन बनता है, आप इस क्वेश्चन को बड़े आसानी से बता के आएंगे और लिख के भी आएंगे। बस यहां से लेकर यहां तक पढ़ लो, आपका आंसर आपके सामने है। ये क्वेश्चन हमेशा शॉर्ट में पूछता है और शॉर्ट में आप क्वेश्चन को कर देंगे, बना बना के कर देंगे, मुझे पता है कैसे करेंगे। देखो समाज एक अमूर्त व्यवस्था है, इसका अर्थ क्या होता है? इसका तात्पर्य यह है, उन्होंने कहा कि इसका तात्पर्य यह है कि समाज का निर्माण व्यक्तियों से नहीं बल्कि उनमें पाए जाने वाले परस्पर संबंधों से है। उन्होंने यह कहा, मतलब कि जो अमूर्त का मतलब क्या है, अमूर्त का मतलब यह है कि समाज का निर्माण व्यक्तियों से नहीं हुआ है बल्कि उनमें पाए जाने वाले संबंधों से हुआ है। ठीक है, फिर जिन्हें ना तो देखा जा सकता है और ना ही भौतिक वस्तुओं की तरह स्पर्श किया जा सकता है। उन्होंने कहा जो संबंध है आपस में, प्यार प्रेम दुआ सलाम जो भी करते हैं हम लोग आपस में करते हैं, तो वो जो ना है ना तो उसको देखा जा सकता है ना ही उसको छुआ जा सकता है, स्पर्श किया जा सकता है, बस अनुभव कर सकते हैं उसको। वही बोला गया है कि इन संबंधों को हम केवल अनुभव कर सकते हैं कि वो हमसे कितना प्रेम करता है, वो हमसे कितना दुश्मनी करता है, अनुभव तो कर सकते हैं, ना छू के देख सकते हैं ना स्पर्श कर सकते हैं, वो चीज है। तो इसी कारण सामाजिक संबंधों को अमूर्त माना गया है। अमूर्त का मतलब है ना दिखाई देने वाला। <clears throat> अमूर्त का मतलब होता है ना दिखाई देने वाला, जो दिखता नहीं है वो अमूर्त है। ठीक है, और इसी आधार पर राइट ने लिखा है, एक राइट नाम के विद्वान थे, उन्होंने बताया कि समाज व्यक्तियों का समूह नहीं है बल्कि समूह के सदस्यों के मध्य स्थापित होने वाले संबंधों की एक व्यवस्था है, पोजीशन है, और इसी दृष्टिकोण में ये अमूर्त है। ठीक है, और इसी दृष्टिकोण मतलब इसी दृष्टिकोण से देखने पर ये क्या है, अमूर्त है। तो जिसने भी इस तरीके से इसको याद करोगे आप जब भी एग्जाम देने जाओगे और ऐसे ही लिख के आओगे बना बना के, ठीक है, आपको याद हो जाएगा ये बिल्कुल आसानी से। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.